नमस्कार स्वागत है आप सब का ततकाल संदेश में मैं आपके साथ गायत्री हाजी रूम बड़ी खबर के साथ मुखमंत्री का नया कारनामा युबाओ में भारिया क्रोज एक लाख नौकरी देने का वादा पूरा नहीं पचास हजार फिर देने का वादा मदप्रदेश में मिधाग सवाचुनाव की उल्टी गिंती सुरू हो गई है और इसके साथ ही पक्ष और विपक्ष में आरो प्रत्यारो भी तेज हो गए हैं लेकिन गोशनावीर के नामशे प्रसिद्ध मदप्रदेश की मुखवंत्री सिवराज सिंग चोहान जो अपनी किसी भी यात्रा में ये मेनारिया लेकर चलते हैं और जनता का मूर भाब कर बिना अपने मंत्राले और वित्युभाग से समझे हुए गोशनाए कर देते हैं इसी कारण 2013 से 2018 के दाउरान लगभग 5000 गोशनाई करने वाले मदप्रदेश के मुखवंत्री सिवराज सिंग चोहान की 3000 गोशनाई रद्धी की टोकरी में चली गई हैं इस प्रकार 23 मार्ज 2020 से सुरूख की गए चोथी पारी में भी अब तक लगभग 5000 गोशनाई कर चुके मदप्रदेश के मुखमंत्री की 1188 गोशनाओं में आज तक प्रारंबिक स्तर की करवाई भी नहीं हुई इसका मुख कारण सरकार की नियत का है क्योंकि सरकार यह मानिती है कि इवेंट बनकर किसी भी काम को करने से कुछ दिनों तक जनता का एक विसेश वर्ग जो उससे लाभानवित होने वाला है वह खुस रहेगा और धीरे धीरे नई घोशनाओं और सामाजिक मुद्दों में उलज कर भाजपा के पक्ष में खड़ा रहेगा सबसे महत्वा कांची योजनतों संपूर प्रदेश को प्रभावित करने वाली है वह है यूवा रोजगार की जिसके लिए मत्प्रदेश के मुखमंत्री में अपने चारो कारिकालों में बड़े बड़े वादे किये लेकिन वही दूसरी ओर 20 सालों में लगातार संबिदा की नौकरी करने वाले कर्मियों को अस्थाई नहीं किया गया सरकार पर लगातार या आरोप लगाते रहे कि मत्प्रदेश के सभी विभागों में आउट्सोर्स के जड़ ये जो कर्मचारी रखे जा रहे हैं वह बड़े-बड़े भाजपा नेताओ के आउट्सोर्स कमपनिया है जो बहुती कम कीमत की मजदूरी देकर पढ़े लिखे यूबाओं का समय और शंशाधन का दूर्प्योग कर रहे हैं सरकार सब जानते हुए भी कोई कदम ने उठा थी 15 अगस 2022 को मुखवंत्री ने कारिकरम के दौरान घोषना की थी कि अगले एक साल में एक लाख नौकरियां दी जाएंगी यूबा खुस थे उनमें से कुछ यूबाओं को नौकरी मिली भी लेकिन यह लक्ष 50% दूर रहा आज यह इस्थित है कि खबर लिखे जाने तक 12 अगस 2023 को 40,000 पत का वादा मध्प्रदेश सरकार पूरा नहीं कर सकी है लेकिन सरकार और सरकार की मसीनरी 60,000 को इस प्रकार से प्रचारित कर रही है जैसे सरकार ने अपने आकड़े पूरा कर लिये हैं और एक नई घोषना 50,000 नौकरियां की दी गई है देखने वाली बात यह होगी कि 60,000 नौकरियों में से ज़्यादा तर नौकरियां कमपटिशन पर अधारी थी और उनमें से कई के मामले कोट में चल रहे हैं पटवारी भर्ती घोटाला ब्यापम की तर्ज पर ही था लेकिन यह मधप्रदेश का दुरभाग है कि ब्यापम एक को भूलने के बाद ब्यापम दो की बात की जा रही है ऐसा लगता है कि मधप्रदेश की जनता ने ब्यापम फाष्ट की क्लीन चिट देती है और सरकारी मसीनरी का साहस इतना बड़ा है कि व्यापम टू करने के लिए स्वतंत्र हो गई है यूबाओं भरको नहीं सरकार की कई योजनाई असंगत है जिसे उसी के वित्त विभाग और प्रशासनी अधिकारियों ने बिरोध किया जिसमें से मुख रूप से लाड़ी बहना योजना जिसमें सरकार के वित्ती दवाब के कारण विकास के रुख गए हैं जो विकास के कारी दिखाई दे रहे हैं वह मातर पुराने प्रोजक्ट हैं जिनमें भी लगतार पैसे की कमी बनी हुई है टैक्स का सारा पैसा सरकार की असंगत घुष्णाओं के पीछे जा रहा है जबकि आज सड़क में चलने के लिए रोड टैक्स के सास सारी सड़के निजी करण को दे दी गई है मदप्रदेश की सभी प्राइम लोकेशन की जमीन विकास के नाम पर सस्ती दरों में बेची जा रही है लेकिन चारों और हो रहे कंक्रीट के जंगल और घुष्णाओं के माया जाल में जनता फंसी हुई है वही विपक्ष में भी इस बात को तठस्ताव से रखने में कमजोर स कावित हुआ है जिसका परिणाम 2018 में कब कम अंतर से जीत और उसके बाद अपनी सरकार गवा देना देखा गया है मदप्रदेश में घोष्णाओं की पूर्ति सबसे कम रही है लेकिन उतनी ही अधिक मात्रा में घोष्णाओं की संख्या आज यह इस्थित है कि मदप्रदे हैं कि मुखमंत्री शुराज सिंग चौहां जब भी घर से बाहर निकलते हैं तो अपने जेव में एक नारियल और रोली रखते हैं जहां भी समझ में आता है वहां घोष्णाओं करके उसे नारियल को फोड़ देते हैं और प्रसाद बाटकर अपनी प्रशंशा मीडिया सोस की इसक्रीवों में उलशी रहेगी या प्रदेश के खस्ता हाल होते बिवस्था को भी देखेगी यह समय बताएगा लेकिन यूबाओं के लिए किये गए एक लाग घोष्णाओं में से 40,000 घोष्णाओं अभी भी बाकी हैं जिसमें रोज की 10,000 नौकरिया सरकार किस प्रक अपी बनी